रूस ने 35 ड्रोन अटैक किये कीव पर कीव पर जो ड्रोन अटैक किये गए नॉन स्टॉप हमला कर रहा है रूस कीव के उपर यूकरेन ने नाकाम किये रूस के ड्रोन अटैक ये भी वो दावा कर रहे हैं वो कह रहे हैं हमने रूस के तमाम ड्रोन अटाइक नाकाम किये हैं। एक और बड़ी खबर आ रहा है। देखिए कीव पर काल बन का तूटी रूस की मिसाइलें। ये खबर देखिए। 16 KH-22 मिसाइलों से रूस ने भीशर हमला बोला है। TU-22M बॉबर से रूस ने मिसाइले दागी हैं। तो लगातार यहाँ पर मिसाइल अटाइक कर रहा है रूस। मिसाइल से बॉबर से मिसाइले दागी जा रहे हैं। ड्रोन अटाइक किये जा रहे हैं। रूस ने यहाँ पर बहुत बड़े अटाइक किये हैं पिछले 24 घंटे में। और कीव कैसे इससे बच रहा है ये भी हम आपको बताएंगे। आईए ज़रा दो खबरे आपको दिखाते हैं। किस तरह से पिछले 24 घंटे में कीव को दहला कर रखने की कोशिश की है। रूस ने और दहलाया भी है। किस तरह से वहाँ पर देखे। कीव पर रूस की विद्वनसक बंबारी सामने आ रही है। काल बनकर रूस की मिसाइले कैसे तूट रही हैं। वो हम आपको दिखा रहे हैं। KH-22 मिसाइलों से रूस ने भीशा नमला बोला है। 35 डोन हमले किये जो नाकाम कर दिये हैं। यहाँ पर यूकरेन ने दावा किया है। और आए अब आपको दिखाते हैं जरा किहाँ पर किस तरह से लगातार जैलेंसकी का खिला बच रहा है। कैसे वहाँ पर बहुत बड़ा एक सिक्स लेयर सिक्यॉरिटी सिस्टम है। वरना कब का खाक हो जाता जैलेंसकी का किला। आप समझेए यह जो छे एर डिफेंस सिस्टम देख रहे हैं इन्होंने जलेंसकी के किले को बचाया हुआ है। कीव के बचाया हुआ है। रूस के ताबर तोल अटैक वहाँ नाकाम इसलिए हो रहे हैं क्योंकि यह वहाँ पर है। कीव का सिक्स लेयर सुरक्षा कबच आएए आपको बताते हैं आईरिस्टी जो जर्मनी ने दिया है एस्पाइट जो स्पेन ने दिया है अमेरिका ने नासामस और पेट्रियोट दिया है ब्रिटेन ने ब्रिंस्टोन दिया है रूस्त का एस थ्री अंडेड जो उसके पास और लेडी है ये तमाम जो सिक्स लेयर जो है एर डिफेन्स सिस्टम ये आपको दिखाते हैं कैसे यहाँ पर बचा रहे हैं जलेंस्की के खिले को इसको आप समझे है हमारे साथ जो खास भेमान हैं उनसे भी इस बारे में मैं जानकारी लूँगा लेकिन पहले देखिए ये अमेरिका की तरब से दिया गया है इसके बारे में तो बहुत चर्चा है इस वक्ड़ जिसने हाइपरसोनिक मिसाईल मार गिराई वो खबर हम आपको दिखाएंगे अब पेट्योड के लावा अमेरिका ने अज ब्रिंस्टोर मिसाईल दी है और इसके अलावा S300 भी कीव में तनात किया गया है ताकि कीव के आसपास उड़ते हुए जो ड्रोन्स आ रहे हो मिसाइले आ रहे हो उनको नाकाम किया जा सके और क्या यही एवियम श्रिवास्त हो क्योंकि आप इनको अच्छे से समझते हैं आप जल्दी से मुझा आईए बताईए मुझे क्योंकि मेरे पास तो तस्मीरे आ रहे हैं मैं वो तस्मीरे भी दिखाऊंगा क्या यही वो कारण है जिस वज़ा से कीव का खिला अभी थोड़ा बहुत बचा हुआ है नहीं गवर्व आप बिल्कुल सही कहा रहे हैं बेसिकली जहां भी जो की रिजल्ट हमारा एरिया होता है या जो की डिफ लाइंडेर है लांग रेंज से लेके मीडियम रेंज और शौट रेंज तक वह टार्गेट को डिस्ट्रॉइब कर सकते हैं बाद में आपने देखा है आयरेस है यह सारे के सारे जो है वह शौट से मीडियम रेंज पर हैं इन सब की मदद से मल्टी लेयर एर डिफेंस केरे पास वो विजुल जा चुके हैं, कैसे यहां पर ड्रोन को इंटर्सेप्ट किया जा रहा है, कैसे मिसाईलों को मार गिराया जा रहा है, कैसे कीव के आसमान में जलते हुए जर्रोन गिर रहे हैं कीव को गिराना है ने ये तोर मैं नहीं समझूँगा क्योंकि अभी इसको मैं नौ माई की जो वहां पर एवेंट है उसके साथ जोड़ कर देख रहा हूं क्योंकि रश्या चाहता है कि कीव को ऐसी हरकत न करें उनका जो एवेंट है उसके उपर डिस्टरबिंस कर पाएं जैस कीव के ऊपर जो बंबार्डमेंट कर रहे है वो ये बंबार्डमेंट तो पिछले फेबरु से हो रही है और अगर इनके जो डिफेंसिव सिस्टम को देखा जाए तो वो बहुत ही पुक्ता है बड़े एफेक्टिव है और ये अपने आपको बचा लेते हैं और पूरे जो इसमें मैं आरहों से आपके पास एक इसवक्त जो बहुत जादा सुर्ख्यों में च्छाई हुई है खबर वो ये कि पेट्रियोट ने किंजल मिसाइल को मार गिराया